जनता ने किया मौका नहीं मिला, उसकी लड़ाई और संघर्ष राष्ट्रीय जनता दल आगे लड़ता रहेगा। एक ही बात कह रहा हूं मित्रों, पांच जुलाई को।
लगातार दो दिनों से प्रवक्ताओं की बैठक और कल विधायक दल की बैठक की tejashwi yadav ने राबड़ी आवास पर, और आज राजद प्रदेश कार्यालय में तमाम विधायक के साथ साथ तमाम जो प्रदेश के कार्यकारी जो अध्यक्ष हैं उन तमाम लोगों से बातचीत कर रहे हैं और बैठक कर रहे हैं। क्या जिस तरह से कयास लगाए जा रहे हैं कि सरकार गिरेगी दो से तीन महीनों में, जिस तरह से raghopur में जाकर tejashwi yadav ने इस बात को कहा है कि दो से तीन महीनों में तो सरकार गिर जाएगी, क्या उसी को लेकर जो है वो लगातार बैठकों का दौर चल रहा है? लेकिन बैठक दो प्रकार के होते हैं, एक प्रत्यक्ष और एक अप्रत्यक्ष। जिस तरह से प्रत्यक्ष रूप से बात कर ले तो यह कहा जा रहा है कि पच्चीस पाँच जुलाई को जो है वो स्थापना दिवस है, साथ ही साथ रामविलास पासवान की जयंती है, इसको लेकर बैठक की जा रही है, तमाम चीज़ों पर चर्चा की जा रही। ये हो गया प्रत्यक्ष रूप से बैठक। लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से जो बैठक कहा जाता है, जो अंदरूनी बात होती है, वो यह कहा जाता है कि tejashwi yadav जिस तरह से उन्होंने कहा है कि दो से तीन महीनों में सरकार गिरा देंगे, तो क्या इन तमाम चीज़ों पर रणनीति बनेगी? क्या तमाम जो विधायक हैं उन तमाम लोगों को यह शिक्षा दिया जा रहा है? लेकिन जिस तरह से बात कर ले कि आरजेडी के जो प्रवक्ता हैं या विधायक हैं, कई लोगों से हमने बातचीत की है, आपको भी सुनवाया है कि आखिर बैठक हो रही है तो बैठक में क्या कुछ निकल के आ रहा है। लेकिन जहां तक खबर ये भी है कि एक तरफ जब बैठक जहां हो रही है तो वहां पाँच जुलाई को लेकर कहा जा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर दो से तीन महीनों में सरकार गिराने की बात कही है tejashwi yadav ने, तो इसको लेकर भी रणनीति लगातार बन रहा है। आरजेडी के प्रवक्ताओं को पहले जो है यह गाइडलाइन दिया गया कि किस तरीके से सरकार को घेरना है। उसके बाद कल विधायकों की बैठक हो और इस विधायक के दल के बैठक में tejashwi yadav साफ तौर पर उन कहा है, उन्होंने जब बैठक कर रहे थे अपने विधायकों के साथ तो उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा है कि bihar में कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसलिए आप लोग तैयार रहे। वो बयान भी आपने सुना होगा जब tejashwi yadav अपने विधायकों के साथ बैठक कर रहे थे और जब वो बोल रहे थे तो वो बयान भी आप सुने होंगे। उन्होंने यह स्पष्ट रूप से कहा है कि पर bihar की वर्तमान स्थिति राजनीति की जो है वो सही नहीं चल रही है, कभी भी सरकार गिर सकता है, इसलिए आप लोग हमेशा तैयार रहें। अब tejashwi yadav आज प्रदेश कार्यालय पहुंचे हैं, प्रदेश कार्यालय में बैठक कर रहे हैं। अपने तमाम जो विधायक हैं, तमाम जो प्रदेश के अधिकारी हैं, साथ ही साथ जो वरिष्ठ नेता हैं वो तमाम मौजूद हैं। बात कर ले जगदानंद सिंह, श्याम रजक, भाई वीरेंद्र, तमाम लोग जो हैं वो मौजूद हैं और इस बैठक में शिरकत कर रहे हैं। अब देखने वाली बात होगी कि इस बैठक जब खत्म होती है तो क्या कुछ निकल के आता है, उसके बाद भी हम आपको अपडेट्स देंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, बने News4Nation के साथ। नमस्कार।